Hello kids, how are you all? I hope you all are healthy, safe and happy at home. तो बच्चों, आज हम एक rainbow card बनाने वाले हैं. क्या बनाने वाले हैं? Rainbow card. ठीक है? तो जैसे आपको पता है कि rainy season है, तो rainy season में हमें एक और चीज दिखाई देती है, वो है rainbow. और मैंने आपको सिखाया है ना, कि rainbow में कितने colors होते हैं? So there are seven colors in rainbow, है ना? तो rainbow में seven colors होते हैं. तो हम आज rainbow card बनाएंगे. तो चलो ये activity शुरू करते हैं. तो इस activity के लिए आपको चाहिए color paper, one white paper, crayons, marker pen और glue stick. तो आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर एक color paper लिया है, मैंने यहाँ पर blue color लिया है, आप चाहे तो कोई और भी color ले सकते हैं. तो चलो हमारी activity शुरू करते हैं. हमें इस color paper को fold करकर एक card बनाना है. जैसे कि एक card होता है, तो इसे one fold करकर हमारा card ready है. तो हमें white paper को cloud shape में काट लेना है. तो हमने white paper से seven strips भी काट ली है. तो जैसे कि आपको पता है कि rainbow में seven colors होता है, तो हमने इस white paper से seven पतली-पतली strips भी काट ली है. तो हमें पतली-पतली काट ली है. झाल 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 तो हमें ग्लू स्टिक की हेल्प से इन सारे स्ट्रिप को इस ब्लू पेपर पर चिपका लेना है झाल अब हमें ग्लू स्टिक की हेल्प से हमारे क्लाउड्स को भी स्टिक कर लेना है तो अब हम तो देखो बच्चो आइस बनाने से हमारा क्लाउड कितना सुंदर लग रहा है और अब हम एक बड़ी सी स्माइल भी बना लेंगे तो बच्चो आप देख सकते हो के हमारा सुंदर सा रेन्बो कार्ड रेडी है और इसी रेन्बो कार्ड की हेल्प से आपको रेन्बो के सारे सेवन कलर्स की भी प्रैक्टिस करनी है So my dear children, make this rainbow card at home and enjoy rainy season. Hope to see you soon at school. Bye-bye!